सो, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक मॉडल रखा हुआ है, आप वीडियो डिस्क्रिप्शन देखेंगे आपको उसमें से मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं पेन टूल से और यहाँ पे हम कुछ इसकी जो ट्रेसिंग है वो कर लेते हैं। मैं यहाँ पे स्टेप ले रहा हूँ और वीडियो को थोड़ा सा स्पीड में करूँगा ताकि ये ट्रेसिंग आप जल्दी से इसकी कर सकें। सो ट्रेसिंग होने के बाद हम इसका कलर चेंज कर देते हैं और कलर चेंज करने के बाद हम यहाँ पे आ, इसको एक्सपोर्ट करेंगे। सारे ऑब्जेक्ट को ऐसे सेलेक्ट कर लें और आप फाइल में चले जाएं, फाइल में आप एक्सपोर्ट करें और इसको एक्सपोर्ट एज़ कर लें और फिर यहाँ पे आप कोई सा भी नाम दे के इसको आ, निकाल सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और फाइल आपने जो रखनी है वो पीएनजी रखनी है। यहाँ पे नीचे चले जाएँ तो आप पीएनजी फॉर्मेट इसके लिए सिलेक्ट करेंगे। डेस्कटॉप लोकेशन दे दें ताकि ईजी से मिल जाए और आप इसको सेव कर सकते हैं। रेजोल्यूशन आपने जो भी रखनी है वो आपने 300 प्लस रखनी है, आप अदर कर लें और यहाँ पे मैं 450 यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। ये इसलिए ताकि Photoshop में जब हम काम करेंगे तो हमारा रिज़ल्ट बहुत अच्छा आना चाहिए। उसके बाद हम क्या करते हैं, ये ऑब्जेक्ट मैं यहाँ से इसको कॉपी करके साइड पे रख लेता हूँ और अब इस इस जो हमने जो इसकी ट्रेसिंग करी है हमने इसको फॉलो करना है, जितना डिज़ाइन बनाना है इसके अंदर ही बनाना है। तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद स्वैप कर लेंगे और इसमें कलर जो है वो ब्लैक हम ऐड कर देते हैं ताकि आसानी रहे हमारे लिए। एक डार्क कलर होगा तो हम आसानी से उसको कवर कर सकते हैं। उसके बाद हमने क्या करना है, ये ऑब्जेक्ट तकरीबन हमारे लिए इतना सा है, हम इसी की सेटिंग इस पर एक रेक्टेंगल लगा देंगे। रेक्टेंगल लगाने से ताकि हमने काम एक पूरी शेप में ही करना होता है, डाई अलग चीज़ है, ठीक है। तो हमने काम इस रेक्टेंगल के अंदर ही करना है, जो रेक्टेंगल मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। तो इसके करीब करीब आपने एक रेक्टेंगल लगा देना है। फ्री साइज़ में इसलिए बना रहा हूँ कि आप जब काम करें तो आप इस पर अपनी मर्ज़ी का जो कस्टमर आपको साइज़ दे आप उस हिसाब से इस पर काम कर सकते हो। तो यहाँ पे इसको हम रख लेते हैं और सेंटर में मैं इसको ले आता हूँ। अब हम यहाँ पे अपने फिक्स काम कर चुके हैं। हमने जो ट्रेसिंग करी हुई है इसमें ये ट्रेसिंग को हम सेलेक्ट करेंगे और इसको लॉक कर देंगे ताकि ये हमें डिस्टर्ब ना करे। इसको लॉक कर देंगे और बाकी ऑब्जेक्ट पे हम काम करेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसका कलर ब्लैक कर देते हैं और फिर ग्रेडियंट लगा देते हैं। ग्रेडियंट हमने अपनी मर्ज़ी का लगाना है, कोई सा भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पे ग्रीन, लाइट ग्रीन या यूज़ कर देता हूँ। ये कलर बाय डिफ़ॉल्ट illustrator में पड़े हुए हैं, मैं वही कलर यूज़ कर रहा हूँ, कोई नए कलर नहीं है। तो यही कलर मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ, बिल्कुल ठीक है, ये हो गया और सेटिंग गुड है। अब हमने क्या करना है, यहाँ से कलर थोड़ा सा डार्क वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमने ग्रेडियंट टू ले लेना है और इसकी पोजीशन को ज़रा चेंज करना है, कुछ इस तरीके से हम लगा लेते हैं और ये पोजीशन मैं इसकी यहाँ पे फाइनल कर देता हूँ। तकरीबन यहाँ तक ये ठीक रहेगी और हमारा काम ओके हो जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट हमने क्या करना है, इसकी सेटिंग को लेकर ये ऑब्जेक्ट ग्रेडियंट की आप सेटिंग साथ साथ सेट करते रहेंगे, जितने भी आपको चाहिए आप इसकी पोजीशन यहाँ पे सेट कर लेंगे। तो साथ साथ क्योंकि जब हम डिज़ाइन बनाते हैं तो हमारे स्टार्ट में बहुत सारी चीज़ें हमें माइंड में नहीं होती, तो हम साथ साथ उनको सेट कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसको आ, ये नीचे ऑब्जेक्ट आ गया डाई आपकी वहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास सनशाइन वेक्टर्स पड़े हुए हैं, आप कोई सा भी इनमें से डाउनलोड कर लें और अपने काम के लिए इस्तेमाल कर लें। मेरे पास ये रेड सा सामने दिख रहा है, आप लिखेंगे बहुत सारे आ जाएंगे, अपनी मर्ज़ी का डाउनलोड कर लें। मैं इसको कॉपी करके illustrator में लेकर चला जाता हूँ, या आप ये देख लें, बिल्कुल सेम चीज़ आपको मिल जाएगी। आप इसको कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर लें। तो हम तकरीबन अपने इस ऑब्जेक्ट को पेस्ट कर लेंगे यहाँ पे, और साइज़ में हम थोड़ी शिफ्ट और आल्ट के साथ कमी कर देंगे और ज़रा जूम कर लेंगे। जूम करने के बाद हमने क्या करना है, इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेना है और इमेज में ट्रेस में जाके हाई में इसको, या फिर ब्लैक एंड वाइट आप इसको ट्रेस करेंगे तो ज़्यादा इजी ये ट्रेस हो जाएगा। टू कलर हैं तो ब्लैक एंड वाइट में ये अच्छे से आ जाएंगे ताकि हमें अपना ऑब्जेक्ट परफेक्ट तरीके से मिल जाए। उसके बाद हमने इनको एक्सपांड कर लेना है। एक्सपांड करने के बाद हम यहाँ पे इसको जूम करेंगे और उसके बाद राइट क्लिक करते हैं, अनग्रुप कर देते हैं। अनग्रुप करने के बाद ये ऑब्जेक्ट हमारे पास वाइट है, सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे और फिर इसको सिलेक्शन दे के ग्रुप कर लेते हैं। ग्रुप कर लें या फिर आप कंबाइन कर लें। तो आप यहाँ पे कंबाइन पाथ में जाएं और मेक कर लें तो कंबाइंड पाथ जो आपका है वो यूज़ हो जाएगा। अब इसके बाद आज इसमें आपने ग्रेडियंट लगाना है, ट्रांसपेरेंट ग्रेडियंट होगा तो हमने यहाँ पे येलो कलर सेलेक्ट करना है दोनों तरफ, एक तरफ ये हो जाएगा या हम इसमें ब्लैक भी लगा सकते हैं, आपको जो सही लगे वो कलर आप इसमें फ़िलहाल के लिए दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे येलो ही रखता हूँ और दूसरी तरफ मैं चाहूँगा कोई कलर मैं येलो ही ट्राई कर लेता हूँ, तो यहाँ पे भी क्लिक करने से मैं कलर ओपन कर लेता हूँ और यही कलर मैं इसमें भी ऐड कर देता हूँ। तो ये कलर आ गए और एक कलर को मैंने ट्रांसपेरेंट ज़ीरो कर दी ताकि एक साइड से ऐसे हो जाए। एलिप्स शेप हम कर लेंगे और रिवर्स कर देंगे तो यहाँ पे हमारी ये सेटिंग आ जाएगी। हम इसको ज़रा क्लोज़ करेंगे ताकि वहाँ पे वो जो इफ़ेक्ट साइडों से है वो गुम हो जाए। तो ये ट्रांसपेरेंट इफ़ेक्ट बहुत अच्छा लगता है। ज़्यादातर डिज़ाइन में हम इस चीज़ को यूज़ करते हैं बैकग्राउंड बनाने के लिए, ख़ास करके इस तरह के जितने भी डिज़ाइन होते हैं उनमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं। हम साइज़ में बड़ा कर देंगे, देखें इसके लुक यहाँ पे बहुत ब्राइट सी आ रही है। तो हम तकरीबन इसको यहाँ पे इसके लिए इस हिसाब से इसको रख देते हैं, अच्छा निज़ाम हो जाएगा हमारा ये वाला।
और थोड़ी बहुत ही हम ट्रांसपेरेंसी को कवर करेंगे अपने हिसाब से। आपने जिस तरह से साइज़ रखना है उस हिसाब से ट्रांसपेरेंसी को यहाँ पे कवर कर लें। कोई चीज़ लॉक नहीं करनी फ़िलहाल, आपने जस्ट डिज़ाइन पे फोकस करना है। ये चीज़ होने के बाद आपने एक लोगो मेरे पास ये पड़ा हुआ है, मैं यही नॉर्मल सा है जो भी आप अपनी मर्ज़ी का लोगो बना सकते हो लगा सकते हो। मेरे पास गूगल में से यही निकाला है मैंने और मैं इसी को यहाँ पे लगा दूँगा। सो यहाँ पे टेक्स्ट है, कुछ मैं ऐड कर देता हूँ और आपके लिए इजी रहेगा। हम बेसिक से टेक्स्ट ले रहे हैं और ये टेक्स्ट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। कोई सा भी टेक्स्ट फ़िलहाल आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। मैं ब्राइट यहाँ पे लिख देता हूँ और ये लोगो यहाँ पे लगा देता हूँ और फिर उसके बाद लोगो की आप थोड़ी बहुत ही सेटिंग कर लें जैसे आपको सही लगे। ये पॉइंट हमने लगा दिया लोगों के लिए और ये ठीक रहेगा। ब्राइट का फ़ॉन्ट आप चेंज कर लें, जो भी आपको शॉर्ट सा अच्छा सा फ़ॉन्ट लगे वही फ़ॉन्ट लगा दें। मैंने ये लगा दिया। तो इसके बाद आल्ट के साथ कॉपी कर लें, कॉपी करने के बाद जूम करें, जूम करने के बाद इसको एडिट कर लें। इसमें आप हाउस का एक लोगो मैंने लगाया तो आप ब्राइट हाउस के नाम से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बस इन दोनों को ऐसे रख के आप तकरीबन ये सेटिंग इनकी ठीक है। कलर वगैरह हम चेंज करेंगे बट अभी पोजीशन दे के हम तकरीबन दोनों को सिलेक्ट कर लेंगे। दोनों को सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे इसको रखते हैं और ये सेटिंग हो जाएगी हमारी, तीनों सेलेक्ट हो जाएंगे। Now good है, ये सेटिंग हमारी अच्छी आ गई। और इसके बाद हमने इनमें फ़िल ऐड कर देना है और स्ट्रोक भी ऐड करना है, बट पहले फ़िल का कलर हम इसमें ऐड करेंगे, जो कि हमने यहाँ सियान सा कलर, एक ब्लू या सियान जो भी कहें वो कलर हम दे देंगे। उसके बाद हमने स्ट्रोक भी इसमें लगाना है। स्ट्रोक वाइट पूरा ऐड कर देंगे और स्ट्रोक की जो पोजीशन है वो फोर हम स्ट्रोक इसके पोजीशन देते हैं ताकि अच्छे से कलर इसके आ जाए। और इस तरह के डिज़ाइन में स्ट्रोक यूज़ करें तो अच्छा रहता है। हम तकरीबन दोनों को सिलेक्ट कर लेंगे, हमारा काम अच्छे से हो जाएगा। साइज़ में थोड़ा सा और बड़ा कर देंगे। लोगो बेशक ऐसे ही वाइट रहे, आप कलर चेंज भी कर सकते हो जिस तरीके से आपको सही लगे। तो बस तकरीबन यहाँ तक ये सेटिंग ठीक है। आल्ट के साथ मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और अब मुझे एक और पिक्चर चाहिए तो मैं गूगल करूँगा यहाँ पे या कंट्रोल जेड कर लेता हूँ। ये टॉवल पीएनजी मुझे चाहिए तो आप टॉवल क्लॉथ जो भी आप चाहते हो, सूट चाहते हो, आप वहाँ से ले सकते हो। मैं इसी को सेव कर लेता हूँ और यहाँ पे लेकर आ जाता हूँ। पीएनजी कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, मैंने भी ये यूज़ किया है, आप कोई से भी गूगल से उठा के उसको यूज़ कर सकते हो। आपने अपने मार्जिन को देखते हुए इसको यहाँ पे रखना है ताकि ये आपके जो डाई है उसके अंडर आए। आपने पूरे ऑब्जेक्ट को नहीं देखना, डाई के अंदर ये कितना आना चाहिए उस चीज़ को आपने फोकस करना है। तो तकरीबन मैं अपने इस ऑब्जेक्ट को एडजस्ट कर रहा हूँ जहाँ पे ये ठीक लगेगा मुझे। फ़िलहाल के लिए मुझे ठीक लग रहा है। तो हम मज़ीद इसमें क्या करेंगे, कुछ इफ़ेक्ट वगैरह और भी लगाने हैं तो इसको थोड़ा सा और मैं सेटिंग कर लेता हूँ। यहाँ ठीक है।
राइट राइट तकरीबन ठीक है। अब यहाँ तक ये आ गया और इसके बाद जूम करके रिज़ल्ट देख लें, बहुत अच्छा आ रहा है। और फिर उसके बाद हमने क्या करना है कि इसमें एक रेक्टेंगल लगा लेना है। रेक्टेंगल में हमने कुछ टेक्स्ट वगैरह ऐड करना है, तो इस वजह से हमें ये चाहिए। तो हम इसमें जो कलर है वो ट्रांसपेरेंट कलर देंगे, तो इसको सेलेक्ट करके जूम कर लेते हैं और इसमें हम डायरेक्टली कोई येलो कलर अगर हो तो वो ऐड कर सकते हैं इस तरीके से। और ट्रांसपेरेंट येलो देना हो तो इस पर क्लिक कर लेते हैं, यही ट्रांसपेरेंट आ जाएगा। इसको हम रिवर्स करेंगे और ग्रेडियंट लेंगे, फिर रिवर्स कर देंगे तो वो जो हमने ऊपर ऑब्जेक्ट में ट्रांसपेरेंट दिया था वही यहाँ पे भी इस्तेमाल हो रहा है। तो इजीली हम इसको कवर कर सकते हैं। तो तकरीबन ये सेटिंग हमारे लिए ठीक रही। हम क्या करेंगे, इस ऑब्जेक्ट को ऊपर कर लेंगे, वो ऑब्जेक्ट हमारा नीचे चला जाएगा और इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे सेट कर लेते हैं। इसके साइज़ को हम थोड़ा सा मज़ीद कम कर लेंगे ताकि हमारे लिए वो स्पेस बन जाए। तो देखें जब स्टार्ट होता है तो डिज़ाइन की हमें कोई समझ नहीं होती कहाँ पे जा रहा है, क्या हो रहा है, लेकिन यहाँ पे आके हम डिज़ाइन को बहुत अच्छे तरीके से समझ आते हैं। यही टेक्स्ट मैं यहाँ पे लेके आ जाता हूँ और इसको एडिट करके इसमें मैं कुछ वर्ड ऐड कर देता हूँ। इसका स्ट्रोक बेशक आप ख़त्म कर सकते हो लिखने के बाद। तो मैं यहाँ पे फ्रेश सेंट लिख देता हूँ, ये ठीक रहेगा। कोई सा भी आप वर्ड इसके लिए लिख सकते हो, तो मैं यही लिख देता हूँ। साइज़ में बड़ा करके स्ट्रोक हम ख़त्म कर देते हैं। यहाँ पे स्ट्रोक जो है क्लोज़ हो जाएगा, स्ट्रोक ख़त्म हो गया और ये ऑब्जेक्ट हमारे पास यहाँ पे आ गया। गुड है यहाँ पे इसकी सेटिंग। और अब हमने क्या करना है, इसके साइज़ को यहाँ कलर जो है इसको हम थोड़ा सा मज़ीद रेड कलर चेंज कर देते हैं, रेड दे दें या कोई सा भी आपको ब्राइट कलर जो लगता है आप वो इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें इन पे जितना ध्यान देंगे, आ, कलर हर चीज़ में डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ कि डिज़ाइन बनाते हुए आपको बहुत सारी चीज़ों की चेंजिंग करनी पड़ती है। मैं इसीलिए काटता नहीं हूँ दूसरों की तरह ताकि आपको हर एक चीज़ की आसानी से समझ आए। देखें ये कलर इस जगह पे सूट कर रहा है तो मैं यही कलर लगा दूँगा। तो गुड हो गया। यहाँ पे हमारी ये सेटिंग अच्छे से आ गई, क्योंकि यहाँ पे हम जो कलर यूज़ करते हैं ये प्रिंटिंग का काम होता है, तो इस वजह से हमें थोड़े से कलर ध्यान से यूज़ करने होते हैं। तो बहुत ब्राइट कलर यहाँ पे नहीं चाहिए हमें। तो इसकी सेटिंग हम कर लेंगे यहाँ पे। और अगला काम हम इसका क्या करेंगे, कोई टेक्स्ट वगैरह या कोई सी भी चीज़ है वो यहाँ पे, यहाँ पे हम इसको आल्ट के साथ कॉपी कर लेते हैं और डबल क्लिक करके यहाँ पे हमने लॉन्ड्री लिख देते हैं। और इसके लिए हम फ़ॉन्ट कोई फैंसी यूज़ करते हैं। फैंसी फ़ॉन्ट आप कोई से भी गूगल से यूज़ कर सकते हैं, मैं यही यूज़ करने वाला हूँ सिंपल सी। और इसके बाद हमने इसका स्ट्रोक जो है फ़िलहाल के लिए क्लोज़ कर देना है और यहाँ पे मैं इसको ऐसे रख लेता हूँ। और एल इसका जो फर्स्ट वर्ड है वो बड़ा करना है मुझे, तो ये मैं कर देता हूँ और इसी को फ़िलहाल यहाँ पे रखेंगे, आर के साथ कॉपी कर देते हैं। और सेकंड वर्ड Detergent हम इस पर लिख देते हैं, डी भी हमारा कैपिटल में होना चाहिए, बट हाँ कर लेते हैं, ये ठीक है।
गुड, हमने इसको यहाँ पे रख लिया। अब इसकी पोजीशन आप खुद सेट कर लें, साइज़ थोड़ा छोटा भी हो जाए ताकि ये बैलेंस में रहे, बुरी चीज़ नहीं दिखनी चाहिए। तो यहाँ पे देखें स्पेस थी मेरे पास, मैंने एडजस्ट कर लिया और फिर उसके बाद आप इसको रोटेट कर लें। ऐसे रोटेट कर लेंगे तो अच्छा आ जाएगा। ग्रुप कर लें या क्रिएट आउटलाइन कर लें ताकि प्रॉब्लम ना आए। और उसके बाद आप इसको यहाँ पे वेल्ड कर लें या ज्वाइन कर लें, जो भी आपको सही लगे। और फिर उसके बाद आप इसमें कलर जो है वो चेंज करेंगे। कलर आप टोटल वाइट इसमें देंगे और वाइट कलर ऐड कर लें, या फिर आप मज़ीद इसमें ऐसा कर सकते हैं, नीचे एक डार्क कलर हमें चाहिए तो हम इसको यहाँ पे रख के आई ड्रॉपर से या फिर डायरेक्टली ये कलर जो है ग्रेडियंट का वो डार्क ग्रीन वाला जो है वो ऐड करेंगे। तो हम यहाँ पे ऐसा करते हैं, स्वॉचेज़ में चले जाते हैं, स्वॉचेज़ में जाके हम ये डार्क कलर्स में सेलेक्ट कर लेते हैं ताकि ये कलर यहाँ बॉटम में आ जाए। और इसी की आर्ट के साथ हम कॉपी लेंगे, यहाँ पे रख के इसको वाइट कर देंगे ताकि शेडो जो है वो ग्रीन सा आ जाए, हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पे अच्छा दिखेगा। यहाँ पे भी स्ट्रोक यूज़ करना थोड़ा अच्छा नहीं लगता, तो इसलिए हम इस चीज़ का इस्तेमाल यहाँ पे करेंगे ताकि दोनों ऑब्जेक्ट अच्छे से हमारे शो हो जाएं और हमारा ये ऑब्जेक्ट डेप्थ में शो हो। तो मेन ऑब्जेक्ट है इसलिए इसको थोड़ा डिफरेंट बनाना है, आप कोई और सब इफेक्ट इसमें यूज़ कर सकते हो। सो, अभी हमने क्या करना है, यहाँ पे ये चीज़ हो गई, इसकी थोड़ी राइट लेफ़्ट कर लेते हैं, सेटिंग कर लेते हैं, बस ठीक है तकरीबन मेरे हिसाब से। अब हमने टैग बनाना है इसके ऊपर और वो भी हम इसमें ऐड करेंगे, बट इसको थोड़ा सा मुझे सेट करना है। तो इसको आई ड्रॉपर से आप थोड़ी सी मज़ीद सेटिंग, जो स्ट्रोक है वो ज़रा ज़रा सा हमने इस पर लगाना है, ये ग्रीन वाला लाइट सा, बिल्कुल लाइट सा, बहुत ज़्यादा नहीं, ताकि ये पिछले ऑब्जेक्ट के साथ थोड़ा मर्ज हो जाए। कर लेते हैं और फिर यहाँ से एक एलिप्स शेप ले लेते हैं, कुछ इस तरीके से इसको ड्रॉ करते हैं। आई ड्रॉपर से आप इसमें बेशक रेड कलर दे लें स्टार्टिंग के लिए और फिर उसके बाद जूम कर लें और फिर इसको हम थोड़ा सा, या फिर पहले हम पहले पूरी सेटिंग बना लेते हैं। तो इसको यहाँ पे रख के कंट्रोल सी प्रेस करना है, कंट्रोल एफ प्रेस करके साइज़ कम कर लेंगे और आई ड्रॉपर से हम इसका कलर जो है वाइट कर देते हैं। और फिर उसके बाद हमने फिर कंट्रोल सी फिर कंट्रोल एफ करना है और फिर एक और कॉपी लेके इसका कलर हमने रेड कर देना है ताकि हल्की सी रेड लाइन और वाइट लाइन हमें सेंटर में चाहिए। तो ये ऑब्जेक्ट तकरीबन यहाँ तक आ गए और ये एक इफेक्ट सा भी बन गया। सिंगल सर्कल यूज़ करने से बेहतर है कि हम डबल से ट्रिपल सर्कल यूज़ कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो हम यहाँ पे रोटेशन लगा देते हैं। इसकी रोटेशन लगाने के बाद हम यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसको लेफ़्ट राइट रख लेते हैं, जो भी हमारे लिए ठीक है, और इसमें हम टेक्स्ट जो है वो ऐड कर देते हैं। ये 32 मैंने इसमें टेक्स्ट जो है वो ऐड कर दिया, हमारा यह काम हो गया। अब हम नेक्स्ट क्या करते हैं, इस ऑब्जेक्ट को हम थोड़ी सी मज़ीद इसकी सेटिंग करके इसको एक्सपोर्ट करते हैं।
Photoshop के लिए। बस यहाँ पे जो स्पेस है उसको हम सेट कर लेते हैं ताकि Photoshop के लिए हमारा जो काम है वो इजीली हो जाए। यहाँ से एक रेक्टेंगल ले लेते हैं और रेक्टेंगल को मैं पूरे ऑब्जेक्ट के हिसाब से यहाँ पे रख लेता हूँ। ये हो गया। और उसके बाद हमने इस टोटल को सेलेक्ट कर लेना है, राइट क्लिक करके मेक क्लिपिंग मास्क कर देते हैं ताकि सारा जो टेक्स्ट है, सारा जो ऑब्जेक्ट है वो एक ही जगह पे आ जाए, प्रॉब्लम ना आए। तो ये बन गया हमारा एक मैन ऑब्जेक्ट। अब हम फाइल में जाएंगे, फाइल में जाने के बाद आ, हम इसको एक्सपोर्ट करेंगे। हमारा नीचे जो डाई है वो उसको यहाँ पे रहने दें क्योंकि हमने मेन काम कर लिया है। अब जब हम Photoshop में इसको लेकर जाएंगे तो हमें टेंशन नहीं होगी। सो यहाँ पे हम एक्सपोर्ट पे क्लिक करते हैं, एक्सपोर्ट एज, और डेस्कटॉप लोकेशन दे देते हैं। डेस्कटॉप लोकेशन आप फाइनल करके इसमें नाम जो भी लिखना है वो आप लिख दें। इसको हम जेपीजी में एक्सपोर्ट करेंगे। नाउ हम चलते हैं Photoshop में और अगला काम Photoshop में करते हैं। तो Photoshop हमारे पास ओपन है। हम यहाँ पे मॉडल लेकर आए हैं जो हमने पीएनजी में एक्सपोर्ट किया था और उसको हमने अब क्या करना है, जो अपना मेन ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे, दूसरा जो डिज़ाइन है वो यहाँ पे लेकर आएंगे, अपनी सारी सेटिंग करेंगे। सबसे पहले हमने इसके बैकग्राउंड में कलर लगा लेना है और कलर आपको इस अभी फ़िलहाल के लिए यहाँ पे ऐड कर लें। मैं यही कलर इसमें दे देता हूँ और आप इसको यहाँ पे ओके कर लें। फ़िलहाल लाइट कलर ले लें, बाद में हम कलर को चेंज कर लें। हम क्या करेंगे, यहाँ पे रेक्टेंगल ले लेते हैं। रेक्टेंगल को कुछ इस तरीके से ड्रा कर लेते हैं। ये हमने रेक्टेंगल ड्रा कर लिया और इसकी सेटिंग यहाँ पे आ गई। और फिर हम इसमें फिल कलर कोई सा भी देंगे, स्ट्रोक ख़त्म कर देंगे और ताकि हमने इसमें मेन जो काम करना है वो करें तो इसकी सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगी। और हम दूसरा काम इसमें ये करेंगे, राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लेंगे। ये करने के बाद हम इसके ऑप्सिटी कम करेंगे ताकि हमें नीचे से ऑब्जेक्ट दिखता रहे। या इसको हाइड कर लें, इस ऑब्जेक्ट को शो कर लें और हमने यहाँ पे मैजिक वांड टूल से इस एरिया रेड को सिलेक्ट कर लेना है और फिर इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हुए हम यहाँ पे इसको सिलेक्ट करके मास्क लगा देंगे। वो रेड वाली सिलेक्शन सारी हमारी इस ऑब्जेक्ट में आ जाएगी। बहुत ईजी स्टेप था, रेड मैंने इसीलिए किया था ताकि यहाँ पे उसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो हम यहाँ पे नए ऑब्जेक्ट में डबल क्लिक करके स्मार्ट ऑब्जेक्ट में आ गए हैं। अब हमने क्या करना है, जो हमारा मेन ऑब्जेक्ट जो एक्सपोर्ट किया था जेपीजी में, हमने वो लेकर आना है। आ, उसको हम यहाँ पे लाते हैं। ये डिज़ाइन हमने एक्सपोर्ट किया था। अब हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे और इसको कंट्रोल टी दबा के साइज़ में बड़ा कर देते हैं। साइज़ हमने पूरे रेक्टेंगल का रखना है। यहाँ पे इसकी सेटिंग करनी है, बिल्कुल फ़िलहाल के लिए ठीक है। और वाइट एरिया नहीं आना चाहिए, बाकी जितना भी आपका ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो बस आपने इतना सा काम करना है और चेक लगा देना है। चेक लगाने के बाद आप इसको फाइल में जाके सेव कर दो। सेव करने के बाद आप मेन ऑब्जेक्ट में जाएंगे तो ये मेन ऑब्जेक्ट में कुछ इस तरीके से आ जाएगा।
लगना इसने भी यहाँ पे बहुत अच्छा है, अगर ना भी कोई इफ़ेक्ट इस्तेमाल करें तो यहाँ पे भी अच्छा है, लेकिन हम मज़ीद इसको अच्छा करेंगे। उसके लिए हम क्या करते हैं, अ, इसी लेयर को, अ, हम क्लोज़ कर देते हैं। बाकी जितने भी हमारे पास लेयर हैं उनको हम क्लोज़ कर देंगे। अब सारा काम हमारा इसी लेयर पे होगा। ये आपको बिल्कुल बेसिक से पता चल गया कि हम अपना लेयर कैसे इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे डबल क्लिक करते हैं, लेयर स्टाइल ले लेंगे और लेयर स्टाइल लेने के बाद इसमें हम सबसे पहले, अ, अ, इनर शेडो इस्तेमाल करेंगे और इनर शेडो की कुछ सेटिंग मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। आपने इसको फॉलो करना है और अपने ऑब्जेक्ट को मज़ीद इस तरीके से इसको एडजस्ट करेंगे। अ, आप इसको यहाँ पे बना लें, डिस्टेंस वगैरह सेट कर लें और ऑप्सिटी यहाँ पे कम होगी, अ, तभी ये सारा बेहतरीन दिखेगा। तो हमने इसकी ऑप्सिटी मज़ीद कम कर लेनी है और थोड़ी सी यहाँ पे ये अच्छी लग रही है, अ, बिल्कुल लाइट सी रखनी है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो तकरीबन ये सेटिंग ठीक है। अब मज़ीद हम इसमें क्या ऐड करने वाले हैं, हम स्टैंड इसमें लगाते हैं। स्टैंड को लगा के हमने इसकी ऑप्सिटी कम करनी है, थोड़ी सी बैलेंस बना लेंगे ये करके और साइज़ वगैरह हम इसका एडजस्ट करेंगे। ये सेटिंग आपने थोड़ी सी चेक कर लेनी है। ये ऑब्जेक्ट कुछ इसके यहाँ पे हैं, आप इनको फॉलो कर सकते हो। ये मुझे ठीक लग रहा है इस वक्त तो मैं यही लगा दूँगा। बाकी भी आप चेक कर लें, बार बार आप चेक कर लिया करें। लाज़मी नहीं होता कि जो चीज़ मैं बताऊँ वही परफेक्ट हो, तो आप अपनी भी थोड़ी सी मर्ज़ी इसमें इस्तेमाल कर लिया करें। तो ये तकरीबन ठीक है, आ, मेरे हिसाब से ये सेटिंग मैं लगा देता हूँ इसमें, ये मुझे अच्छी लगी और तकरीबन इसकी ऑप्सिटी वगैरह भी ओके है। यहाँ पे सेटिंग मुझे ठीक लग रही, आप भी इसी को यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट टाइम के लिए भी अगर कोई इस तरह का डिज़ाइन हो तो आप इन ऑप्शंस में से कोई ना कोई इस्तेमाल कर सकते हो। ओके कर दिया और हमारा ये ऑब्जेक्ट बिल्कुल फाइनल हो गया। अब हमने मज़ीद इसमें इनर शेडो चेक करें और स्टैंड दोनों इफेक्ट लगाए तो हमारा ऑब्जेक्ट और अच्छा हो गया। अब हम ऐसा करते हैं, ये काम हो गया, हमने, अ, यहाँ पे बैकग्राउंड पे डबल क्लिक करना है और बैकग्राउंड का कलर चेंज करना है। बैकग्राउंड का कलर आप कोई सा भी ग्रीन, लाइट, डार्क, वाइट, जो भी आपको सही लगेगा आप वो यहाँ पे लगाएंगे तो ये आपका डिज़ाइन बहुत अच्छा हो जाएगा। इसमें हम, अ, शेडो का इस्तेमाल करेंगे, अ, वो भी मैं आपको बताता हूँ कैसे डाउनलोड करना है। तो आप गूगल में जाएं, प्रोडक्ट शेडो पीएनजी लिखें तो इस तरह के शेडो आ जाएंगे। ये आपने यहाँ पे शेडो को लेकर आना है और कुछ इस तरीके से हम इसको लगा लेंगे। साइज़ में हमें इस तरीके से इसको एडजस्ट करना है और फिर उसके बाद हम इसको जूम कर लेते हैं, अपनी पोजीशन यहाँ पे देख लेते हैं, बिल्कुल ठीक है। अब इसमें हमने ट्रांसपेरेंट मल्टीपल लगा देना है ताकि पिछले कलर को ये फॉलो करे। अब ये काम जब हो जाएगा तो आपका काम बेस्ट है। अब आपने मज़ीद क्या करना है, बैकग्राउंड के कलर को जितना बैकग्राउंड कलर चेंज होगा शेडो उसके ऊपर ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगा। तो अब यहाँ पे कोई सा भी कलर, कोई सी भी चीज़ जो है वो रेडी कर सकते हो, उसको बना सकते हो। तो ये चीज़ आपकी बिल्कुल सिंपल, जिस तरह का कलर आपको चाहिए वो आप यहाँ पे फाइनल कर लो। तो ये लाइट कलर, डार्क कलर जो भी आपको सही लगता है वो आप यहाँ पे, अ, ऐड कर सकते हो। तो हमने क्या करना है, यहाँ पे जो इसका कैप है उसको कलरफुल करना है। तो हम यहाँ पे इसकी सिलेक्शन ले लेंगे सिलेक्शन लेने के बाद मैन ऑब्जेक्ट में है हम, तो यहाँ पे कंट्रोल जे प्रेस कर लेंगे, कॉपी हो जाएगी। कॉपी ये आ गई। तो कॉपी में हमने क्या करना है, इस ऑब्जेक्ट में, अ, इस एरिया में हमने यहाँ पे कलर लगा देना है, कौन सा कलर ओवरले, और फिर हम इसमें, अ, कोई सा भी कलर जो ग्रीन है या जो सी-, जो सा भी आपको सही लगता है वो लगा दें। और फिर उसके बाद आपने क्या करना है, ये ग्रीन आप पहले चेक कर लेंगे यार कलर इसमें ठीक आ रहा है, नीचे वाले कलर से मैच कर लें तो हो गया। हम सेम कलर भी यहाँ पे डबल क्लिक करके सेम कलर जो आपको चाहिए वो आप ये वाला ग्रीन इसमें लगा सकते हो। उसके बाद हम नॉर्मल से मल्टीपल में जाएंगे ताकि ये ऑब्जेक्ट इसमें अच्छे से आ जाए। ऑप्सिटी वगैरह कम करने की ज़रूरत नहीं, फुल ही रहे तो अच्छी है, थोड़े बहुत पॉइंट आप कम कर सकते हो, अ, 92 कुछ इस तरीके से। तो ये ठीक है, हम ओके कर देते हैं, ये काम हमारा हो गया और बिल्कुल बेहतरीन। अब हमने इसमें सेटिंग कर ली, बस लास्ट काम हमारा इसमें शेडो लगाना रह गया है। तो हम यहाँ पे न्यू लेयर ले लेंगे और न्यू लेयर को नीचे लेकर आ जाएंगे और हमने बी प्रेस कर लेना अपने कीबोर्ड से और कलर जो है वो ब्लैक सेलेक्ट कर लेना है। ब्लैक सेलेक्ट करने के बाद हम इसमें, अ, यहाँ क्लिक कर देंगे, शेडो वाले कल, अ, जो हमारा ब्रश है उसको हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और ये क्लिक करने के बाद हम इसको कंट्रोल टी प्रेस करते हैं और कंट्रोल टी प्रेस करने के बाद यहाँ पे हम इसको रख के, अ, ये सेटिंग कर लेंगे। बस कंट्रोल टी प्रेस किया, शिफ्ट के साथ हम इसके साइज़ को ज़रा क्लोज़ करते हैं, ये सेटिंग आ जाएगी। इसको ऊपर हमने यहाँ पे रखना है और बहुत ज़्यादा आगे नहीं आना चाहिए, बिल्कुल यहाँ पे हम इसको रखेंगे और जो प्रोडक्ट का एक शेडो होता है वो हम इसमें प्रॉपर ऐड करेंगे। ये करने के बाद तकरीबन ये सेटिंग हमारी ठीक आ जाएगी यहाँ पे। और फिर हमने क्या करना है, साइज़ को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। आपने ये जो, अ, स्टेप्स मैं कर रहा हूँ इनको फॉलो करें तो आपका ऑब्जेक्ट बेस्ट हो जाएगा। वर्ब ले लेते हैं, वर्ब से हम शेडो को थोड़ा पीछे की तरफ फैला लेते हैं ताकि वो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा आ जाए हमारे काम के लिए। तो कलर्स, अ, बाद में आप चेंज कर सकते हो, सेटिंग जितनी भी है वो आप चेंज कर सकते हो, लेकिन मेन ऑब्जेक्ट जो है वो हमारा शेडो का यहाँ पे ओके हो जाएगा। शेडो हमारा हुआ कंप्लीट। हम बैकग्राउंड का कलर बार बार मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप अपनी मर्ज़ी का जो आपको सही लगता है वो आप लगा के अपने ऑब्जेक्ट के लिए ओके कर सकते हो। आ, इसका फ़ायदा ये होता है कि आपकी पोजीशन पे होता है या आपके डिज़ाइन पे होता है कि आपका डिज़ाइन जिस तरह का है शेडो आपका उस तरह से होना चाहिए। लाइट डार्क ब्लू, आ, जो भी मेन कलर इसमें यूज़ हो रहे हैं आप कोशिश करें पहले उन कलर्स में से इसको लेकर आएँ। तो मुझे यहाँ पे वाइट कलर, ये ग्रे बहुत अच्छा लग रहा है, मेरे प्रोडक्ट के हिसाब से बहुत सूट कर रहा है, तो मैं शायद इसको यही वाला दूँ और मेरा डिज़ाइन भी यहाँ पे बहुत अच्छे से नज़र आ रहा है। तो उम्मीद है आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में। आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआओं में लाजमी याद रखिएगा।